hello students, आप सभी का स्वागत है हमारे क्लास Class Of Pawan में। तो Sarguja University वाले एक स्टूडेंट का कमेंट आया था कि वीडियो इस पर बनाइए, तो मैं जल्दी से फर्स्ट वीडियो इस पर बना रहा हूँ, वो है physics का फर्स्ट paper आपका। तो यहाँ पे देखिए आपके क्वेश्चन इस तरीके से दिया हुआ है कि गोलीय निर्देशांक पद्धति में किसी गतिशील कण के वेग और त्वरण के लिए व्यंजक ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हम क्या करते हैं, गोलीय निर्देशांक पद्धति में स्थिति निर्देशांक आर, थीटा और फाई होता है, तो उसके लिए हम समीकरण लेते हुए इसको प्रूव करते हैं। तो इसके, इससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे शेयर भी कीजिएगा अपने दोस्तों तक, क्योंकि अभी मैं लगातार Sarguja University के वीडियो अपलोड करूँगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपको डायग्राम बनाते हुए इस समीकरण आर को लेके चलना है, फिर इसका एकांक सदिश निकालना है और यहाँ पे देखिए इसके बाद एक एकांक सदिश हम पी कैप और थीटा कैप निकालते हुए यहाँ पे d r by d theta और d theta cap upon d theta और d phi by d theta ये जीरो होके चलेगा। तो इस तरीके से इसके सम अवकलन हम करते जाएंगे, नोट करते जाइएगा पूरा इसको। और लास्ट में देखिए ये हमको कण का त्वरण मिलता है इस तरीके से, और यहाँ पे है देखिए वेग, और यही उपयुक्त जो व्यंजक है वी और ए गोलीय निर्देशांक पद्धति के वेग और त्वरण को व्यक्त करता है। फिर इसके बाद आते हैं यूनिट नंबर दो में, जहाँ पे है आकाशीय पिंडों के गति संबंधी केपलर के नियम लिखना है, जितने केपलर के नियम हैं वो लिखना है हमको। ठीक है, तो केपलर के नियम में टोटल यहाँ पे मुख्य रूप से बताया गया है कि सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति की व्याख्या करने हेतु केपलर नामक वैज्ञानिक ने निम्नलिखित तीन नियम दिए थे: पथ का नियम, क्षेत्रफल का नियम और आवर्तकाल का नियम। ठीक है, तो इस तरीके से आपको पूरे नियम लिखने हैं। फिर उसके बाद हम यहाँ पे इसके जो प्रथम नियम है उसको सिद्ध करते हुए चलेंगे। तो इस पर एक लगने वाला बल लगाएंगे F equal to minus G M M R square और रहेगा इंटू आर कैप, और द्रव्यमान F बराबर होता है द्रव्यमान गुणा त्वरण, उससे लेते हुए हम इसको सिद्ध करेंगे। तो समीकरण एक और दो से हमको इस तरीके से समीकरण मिलेगा, दिख रहा है आपको, इसको पूरा लाइन से आप नोट करते जाइए। तो यहाँ तक नोट करते जाइए इसको पूरा, ये यहाँ तक है आपका पहला नियम। फिर इसके बाद है द्वितीय नियम, फिर है तृतीय नियम, ठीक है, फिर इसके बाद हम पहुंचते हैं यूनिट नंबर दो में, जहां है हेम हेल्महोल्ट्ज अनुनादक के बनावट एवं सिद्धांत को समझाइए और स्वाभाविक आवृत्ति और आवर्तकाल के लिए व्यंजक उत्पन्न कीजिए। तो हेमहोल्ट्ज अनुनादक इस तरीके से होता है, देख रहे हैं आपको डायग्राम में, और ये थ्योरी आपको पूरा लिखना है। फिर इसके बाद इसका जो है आगे हम इसको प्रमेय निकालेंगे जहाँ पे हमको इसका आवर्तकाल चाहिए रहेगा। तो इस तरीके से देखिए यहाँ से आपको नोट करना है पूरा, और ये आवर्तकाल के लिए सिद्ध हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं यूनिट नंबर सॉरी फोर में, जहाँ पे है कैथोड किरण कंपनदर्शी की संरचना, कार्यप्रणाली, उपयोग, सुग्राहिता, इन सब के बारे में बताना है। तो थ्योरी है पूरा, ठीक है ना। सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर बताएंगे। स्ट्रक्चर के साथ साथ इनके टोटल चार भाग होते हैं, दिख रहा है देखिए डायग्राम में, इलेक्ट्रॉन गन, विक्षेपण प्लेटें, प्रतिदीप्तिशील पर्दा और प्रसर्प जनित्र, ठीक है, समय आधार परिपथ पर। इस तरीके से सबकी हम लोग व्याख्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन गन, प्लेटें, ठीक है, इन सब का। तो यहाँ से इसको नोट कीजिएगा। फिर इसके बाद है यहाँ पे ये डायग्राम भी आपको बनाना है। पांचवा जो है अवयवी परिपथ जो है इस पे होता है, ठीक है। फिर इसकी जो सुग्राहिता है उसके बारे में एक्सप्लेन करना है हमको डायग्राम बनाते हुए पूरा, ठीक है। फिर इसके बाद हमारा जो फिफ्थ यूनिट है वो है बर्नौली का प्रमेय, ये हमको लिख के सिद्ध करना है। ये ट्वेल्थ में भी था, फर्स्ट ईयर में भी है ये, ठीक है। तो बर्नौली का प्रमेय देखिए इस तरीके से हमको इसका जो प्रमेय है उसको लिखना है। फिर ये जो समीकरण हमने लिखा हुआ है उसी की उत्पत्ति करनी है, उसको प्रूव करना है, ठीक है। तो कार्य बराबर बल गुना दूरी लेते हुए चलेंगे हम दो अलग अलग बल और कार्य के लिए। तो इस तरीके से हमको एक समीकरण मिलेगा जहाँ पे गतिज ऊर्जा वाला समीकरण लगाते हैं one by two M V square, और यहाँ से देखिए दोनों को लेते हुए हम ये प्रूव कर लेते हैं, यही हमारा बर्नौली का प्रमेय है। तो इसको पूरा नोट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे, आपके लिए हेल्पफुल हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों तक भी इसे शेयर कीजिएगा। इसी के साथ मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।